हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊँगी Mooli ka Lachha. अक्सर हम इसे दाल चावल के साथ या फिर दाल मखनी के साथ खाते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए, सबसे पहले ली है मैंने एक मूली और इसको मैंने छील लिया है। और उसके बाद देखिए, मैंने यहाँ पर इसको कद्दूकस कर लिया था। इस तरीके से हम इसका एक लच्छा तैयार कर लेंगे। जब ये लच्छा बनकर तैयार हो जाएगा तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा काला नमक और दो से तीन चम्मच अनार के दाने। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इस लच्छे को तैयार करें तो आप मूली एकदम फ्रेश यूज़ कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए फ्रेंड्स।